नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं हूँ कर्नल गिरीश चंद्र खंकरियाल, आपका परम हित ऐसी शुभचिंतक। जीवन एक पाठशाला में आपका पुनः स्वागत, अभिनंदन। कल रात ठीक बारह बजे मेरी हुई शिव जी से मुलाकात। गर्मा गर्मी में मैंने शिव जी को कहा कि नंदीश्वर, क्या बात है, आप मुझसे नाराज़ हैं क्या? नंदीश्वर बोले, नहीं प्रियवर, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ। मैंने आपको जो है अपने ट्रांसपोर्ट डिपार्ट का एडिशनल भार सौंप दिया है, क्योंकि आजकल जो मेरा नंदी है वो बुज़ुर्ग हो चुका है, चलने फिरने में उसे मुश्किल हो रही है। नए नंदी जो है लोग दे नहीं पा रहे हैं, क्योंकि वो पैदा होते उनको फेंक देते हैं। और माता पार्वती भी जो आजकल परेशान हैं, उनका जो शेर है वो भी आदमखोर हो चुका है, माता जी की बात नहीं मानता। मेरा नंदी जो है बूढ़ा होने के कारण हम दोनों का भार नहीं उठा पाता। तो प्रियवर गिरीश जी, आप मेरे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का अतिरिक्त भार संभाल लीजिए, ताकि मैं जहाँ भी जाऊँ नए नंदी पे जा सकूँ। और ये नए नंदी, आपका स्वागत है नए नंदी। इनका जन्म रात के ठीक बारह बजे हुआ और वो भी जो है टांगें साथ और गले में अटकी हुई। <laughs> वो तो अच्छा हुआ मैं आ गया टाइम पर, नहीं तो हो जाना था हैप्पी बर्थडे।